नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल Easy Grahsti में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपको महाशिवरात्रि व्रत कथा सुनाऊंगी और साथ ही बताऊंगी कि किन नियमों के साथ शिवलिंग पर जल चढ़ाना चाहिए, व्रत करते समय किन बातों का ध्यान रखना है, कैसे भगवान की पूजा करनी है जिससे आपको अपने व्रत का पूरा पूरा फल मिले। तो वीडियो को पूरा देखना, ध्यान से सुनना, आपको इसका फल ज़रूर मिलेगा। कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय ज़रूर लिखना दोस्तों। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। महाशिवरात्रि का हमारे हिंदू धर्म में बहुत ही ज़्यादा महत्व बताया गया है। शिव पुराण, अग्नि पुराण, गरुड़ पुराण, इन सभी पुराणों में महाशिवरात्रि का जिक्र किया गया है। कहा जाता है कि महाशिवरात्रि को पूरे विधि विधान से पूजा करने से, व्रत रखने से इंसान की सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। महाशिवरात्रि का व्रत करने से कन्याओं को मनचाहे वर की प्राप्ति होती है। जिनकी शादी में बाधा आती है, कठिनाई होती है, उनके लिए यह फल विशेष फलदायी है। महाशिवरात्रि पर भगवान शिव की पूजा करने से अशुभ ग्रह भी शांत होते हैं, काल सर्प का दोष दूर होता है और चंद्रमा की अशुभता भी दूर होती है। चंद्रमा के अशुभ होने से व्यक्ति को मानसिक तनाव यानी कि डिप्रेशन होने लगता है, उसकी कार्य क्षमता प्रभावित हो जाती है, धन की हानि होती है और वैवाहिक जीवन में बहुत सी कठिनाइयाँ आती हैं। इस प्रकार कहा, कहते हैं कि महाशिवरात्रि का व्रत रखने से ये सभी कठिनाइयाँ दूर हो जाती हैं। महाशिवरात्रि का व्रत करने के लिए आप सुबह उठकर स्नान करें, साफ सुथरे वस्त्र पहनें, काले और नीले रंगों के वस्त्र नहीं पहनने चाहिए और उसके बाद आपको संकल्प जरूर लेना चाहिए। संकल्प लेने के लिए आप हाथ में कुछ फूल के फूल लीजिए और अक्षत लीजिए। अक्षत यानी कि साबुत चावल, टूटे हुए नहीं, साबुत चावल। संकल्प लीजिए और प्रार्थना कीजिए कि हे भगवान, मैं पूरी निष्ठा और आस्था के साथ आपका व्रत करूंगा या करूंगी। इस तरीके से आप संकल्प लीजिए और फिर जो आपके हाथों में फूल और अक्षत होते हैं उन्हें आप पूजा की थाली में रख दीजिए। व्रत पूरा होने के बाद जो आप अर्घ देते हैं उसके साथ भगवान को वो अर्पित कर सकते हैं। इस प्रकार आपको संकल्प के साथ ही व्रत शुरू करने चाहिए। साथ में शिव पर जब आप शिवलिंग पर जल चढ़ाने जाते हैं महाशिवरात्रि को, तो आपने देखा होगा कि वहाँ पर चारों तरफ शिवलिंग के भगवान गणेश, माँ गौरी, नंदी देव, इन सब की जो है मूर्तियाँ रहती हैं, तस्वीर रहती हैं। तो इन सब पर आप शुरुआत में गणेश से करके इन सब पर आप जल चढ़ाइए, पंचामृत से स्नान करें। कहते हैं शिवलिंग से पहले नंदी देव की पूजा करनी चाहिए और नंदी देव के कानों में अगर हम उस दिन अपने मन की कोई इच्छा बताते हैं तो वो भगवान शिव तक हमारी इच्छा ज़रूर पहुंचाते हैं, ऐसा भी कहा जाता है। तो आप घी, दूध, दही, शहद, आक धतूरे के फूल, चावल, इन सबसे जो है भगवान को अर्पित करें। ये सभी जो आप भगवान पर शिवलिंग पर चढ़ाएं और किसी भी साबुत फल की भगवान को जो है उनको अर्पित करें। साथ में आपको पूजा करते समय भगवान के पंचाक्षर ओम नमः शिवाय का जाप कर सकते हैं और महामृत्युंजय मंत्र का आपको जाप करना चाहिए। लेकिन अगर आपको महामृत्युंजय मंत्र आप नहीं कह पा रहे हैं तो आपको सीधे सरल शब्दों में शिव के पंचाक्षर ओम नमः शिवाय का जाप अवश्य करना चाहिए। और इसके अलावा आपको जो है तांबे के लोटे या मिट्टी के करवे में पानी और दूध को मिलाकर भगवान को आप डालिए। कुछ स्टील का बर्तन बहुत से लोग यूज़ करते हैं, लेकिन तांबे को सबसे शुद्ध कहा गया है। तो आप तांबे के लोटे में जो है पानी और उसमें दूध डालकर भगवान को नहलाइए। चंदन का लेप करें। चंदन का लेप अच्छा कहा जाता है भगवान शिव पर करना। इन सब बातों का आप ध्यान रखिए। साथ ही भगवान की जो व्रत कथा है वो दूसरे पहर में सुने। दूसरे पहर में जो है महाशिवरात्रि की कथा सुनी जाती है। पूजा का शुभ समय वैसे तो निशिल काल होता है, रात्रि के 12 बजे से लेकर बारह बजकर अड़तीस मिनट का कुछ समय जो है शुभ कहा गया है, लेकिन इस दिन भक्त जो है अपनी सुविधा अनुसार किसी भी समय भगवान शिव की पूजा कर सकते हैं। तो आप इन सब बातों का ध्यान रख के भगवान शिव की पूजा कीजिए और कथा शुरू करते हैं तो कथा को ध्यान से सुनिएगा। महाशिवरात्रि व्रत कथा। पहले समय में एक शिकारी था जिसका नाम था चित्रभानु। जानवरों की हत्या करके वो अपने परिवार को पालता था। वह एक साहूकार का कर्जदार था, लेकिन उसका कर्ज समय पर नहीं चुकाया उसने। गुस्से में साहूकार ने शिकारी को शिव मठ में बंदी बना लिया। किस्मत से उस दिन शिवरात्रि थी। शिकारी ध्यान मग्न होकर शिव संबंधी सारी बातें सुनता रहा। चतुर्दशी को उसने शिवरात्रि के व्रत की कथा सुन ली। शाम होते ही साहूकार ने उसे अपने पास बुलाया और उधार चुकाने के बारे में बात की। शिकारी अगले दिन सारा उधार लौटा देने का वचन देकर बंधन से छूट गया। अपनी दिनचर्या की तरह वह जंगल में शिकार के लिए गया, लेकिन दिन भर बंदी गृह में रहने के कारण वह भूखा प्यासा था। शिकारी खोजता हुआ बहुत दूर निकल गया। जब अंधेरा हो गया तो उसने सोचा कि रात जंगल में ही बितानी पड़ेगी। वह एक तालाब के किनारे एक बेल के पेड़ पर चढ़ गया और रात बीतने का इंतजार करने लगा। बेल वृक्ष के नीचे शिवलिंग था और बेल पत्तों से ढका हुआ था। शिकारी को उसका पता नहीं चला। पड़ाव चलते समय उसने जो टहनियाँ तोड़ी और तो किस्मत से शिवलिंग पर वो चल जाकर गिरी। इस तरह पूरा दिन भूखा प्यासा रहकर शिकारी का व्रत हो गया और शिवलिंग पर बेलपत्र भी चढ़ गए। एक पहर रात्रि बीत जाने पर एक गर्भिणी हिरणी तालाब पर पानी पीने पहुंची।
शिकारी ने धनुष पर जैसे ही तीर चढ़ाया, हिरनी बोली कि मैं गर्भिणी हूँ, जल्दी ही मेरा प्रसव होगा। तुम एक साथ दो जीवों की हत्या मत करो, यह ठीक नहीं है। मैं बच्चे को जन्म देकर तुम्हारे पास आ जाऊंगी, तब तुम मुझे मार लेना। शिकारी ने अपनी प्रत्यंचा ढीली कर दी और हिरनी झाड़ियों में जाकर छुप गई। प्रत्यंचा चढ़ाने और ढीली करने के बीच के समय में बेलपत्र टूटकर शिवलिंग पर गिर गए। इस प्रकार उसने अनजाने में ही पहले पहर में भगवान की पूजा कर ली। कुछ ही देर बाद एक और हिरनी वहां से आई। शिकारी बहुत खुश हो गया। पास आने पर उसने धनुष पर बाण चढ़ाया तो उसे देख हिरनी ने विनम्रतापूर्वक निवेदन किया, हे शिकारी, मैं थोड़ी देर पहले ही ऋतु से निवृत्त हुई हूँ, कामातुर विरहिणी हूँ, अपने प्रिय की खोज में भटक रही हूँ। मैं अपने पति से मिलकर जल्द ही तुम्हारे पास आ जाऊंगी। शिकारी ने उसे भी जाने दिया। दो बार शिकार को खोकर उसका माथा ठिनक गया। वह चिंता में पड़ गया। रात का आखिरी पहर बीत रहा था। इस बार भी धनुष से लगकर कुछ बेलपत्र शिवलिंग पर जा गिरे और दूसरे पहर में भी शिव की पूजा पूरी हो गई। तभी एक अन्य हिरणी अपने बच्चों के साथ वहां से निकली। शिकारी के लिए वह स्वर्णिम अवसर था। उसने धनुष पर तीर चढ़ाने में बिल्कुल देर नहीं की। वह तीर छोड़ने ही वाला था कि हिरनी बोली, हे शिकारी, मैं इन बच्चों को इनके पिता के हवाले लौट कर, कर आ जाती हूँ। इस समय मुझे मत मारो। शिकारी हंसा और बोला, सामने आए शिकार को छोड़ दूं ऐसा मैं मूर्ख नहीं। इससे पहले मैं दो बार अपना शिकार खो चुका हूँ। मेरे बच्चे भूखे प्यासे हैं। उत्तर में हिरनी ने फिर कहा, जैसे तुम्हें अपने बच्चों की ममता सता रही है, ठीक वैसे ही मुझे भी उन बच्चों से प्यार है। हे शिकारी, मेरा विश्वास करो, मैं इन्हें इनके पिता के पास छोड़कर तुरंत लौट आऊंगी। हिरनी का दीन स्वर सुनकर शिकारी को उस पर दया आ गई। उसने उस हिरनी को जाने दिया। शिकार के अभाव में और भूख प्यास से व्याकुल शिकारी अनजाने में ही बेल वृक्ष पर बैठा बेलपत्र तोड़ तोड़कर नीचे फेंकता रहा। कुछ समय के बाद वहां पर एक मृग आया। शिकारी ने सोच लिया कि अब यह शिकार जरूर करना है। शिकारी की तनी हुई प्रत्यंचा देखकर मृग विनती के स्वर में बोला, हे शिकारी, यदि तुमने मुझसे पहले आने वाली तीनों हिरणियों को और छोटे छोटे बच्चों को मार डाला है तो मुझे भी मारने में विलंब ना करो, ताकि मुझे उनके वियोग में एक भी क्षण दुख न सहना पड़े। मैं उन हिरणियों का पति हूँ। यदि तुमने उन्हें जीवन दान दिया है तो मुझे भी कुछ क्षण का जीवन देने की कृपा करो। मैं उनसे मिलकर तुम्हारे सामने उपस्थित हो जाऊंगा। मृग की बात सुनते ही शिकारी के सामने पूरी रात का घटना चक्र घूम गया। उसने सारी कथा मृग को सुना दी। तब मृग ने कहा, मेरी तीनों पत्नियां जिस प्रकार प्रतिज्ञाबद्ध होकर गई हैं, मेरी मृत्यु से अपने धर्म का पालन नहीं कर पाएंगी। अतः जैसे तुमने उन्हें विश्वास पात्र मानकर छोड़ा है, वैसे ही मुझे भी जाने दो।
मैं उन सब के साथ तुम्हारे सामने आ जाऊंगा। शिकारी ने उसे भी जाने दिया। इस तरह सुबह हो गई। व्रत और रात्रि जागरण साथ ही शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ने से अनजाने में ही शिवरात्रि की पूजा उसने पूरी कर ली। अनजाने में ही की गई पूजन का परिणाम उसे तत्काल मिल गया। शिकारी का हिंसक हृदय निर्मल हो गया, उसमें भगवत शक्ति का वास हो गया। कुछ देर के बाद वह मृग सपरिवार शिकारी के सामने उपस्थित हो गया ताकि वह उनका शिकार कर सके। लेकिन जंगली पशुओं की ऐसी सत्यता, सात्विकता और सामूहिक प्रेम भावना को देखकर शिकारी को बड़ी ही ग्लानि हुई। उसने मृग परिवार को जीवन दान दे दिया। अनजाने में शिवरात्रि के व्रत का पालन करने पर शिकारी को मोक्ष की प्राप्ति हुई। जब मृत्यु काल में यमदूत उसके जीवन को ले जाने के लिए आए तो शिवगणों ने उन्हें वापस भेज दिया और शिकारी को शिवलोक ले गए। शिवजी की कृपा से ही अपने इस जन्म में राजा चित्रभानु अपने पिछले जन्म को याद रख पाए और महाशिवरात्रि के महत्व को जानकर उसे अगले जन्म में भी पालन कर पाए।
इस प्रकार महाशिवरात्रि का व्रत करने पर हमें मोक्ष की प्राप्ति होती है, जीवन में सुख, शांति, समृद्धि मिलती है और सभी मनोकामनाएँ पूरी होती हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें ताकि और भी लोग इसे सुन पाएँ और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.